बिहार जमीन सर्वे को लेकर जिस तरह से मुजफ्फरपुर के डीएम का आदेश आया है, हम समझते हैं कि पूरे बिहार में ये आदेश जारी होना चाहिए ताकि किसानों को, ज़मीन मालिकों को राहत मिले। मुजफ्फरपुर के डीएम का आदेश है, प्रखंड कार्यालय में जितने भी राजस्व और भूमि से संबंधित अधिकारी हैं उनके लिए कि कम से कम 100 खसरा खाता प्लॉट का डेटा एंट्री करना है आपको हर हाल में, कम से कम। और वह भी ऐसा नहीं कि आप डाटा एंट्री कर रहे हैं तो इसके बाद आपको कोई काम नहीं करना है। आपके पास अगर किसान ज़मीन मालिक आते हैं तो उनकी बात सुनना है, उनके समस्या का समाधान करना है और हर संभव प्रयास आपको हर हाल में करना है। इसके साथ ही आदेश दिया गया है कि आप एक एक गांव में, आपके प्रखंड में जितने भी गांव हैं, धीरे धीरे करके हर गांव में आपको जाना है और गांव में जाकर वंशावली से लेकर खतियान, केवाला, रसीद से संबंधित सारी जानकारी गांव वालों को देना है और वंशावली से जुड़ी हुई या फिर खतियान, केवाला जो भी समस्या है उसको आपको दूर करना है। आपको बताना है कि आप कहाँ से कौन सा पेपर कलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावे कई परिवार ऐसे हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उनके फार्म भरने का प्रपत्र दो या तीन जो भी भरना है, वंशावली बनाना है, उसमें भी आपको सहयोग करना है और ज़रूरत पड़े तो आपको खुद बनाकर और उस परिवार को हेल्प करना है और उस परिवार को, उस परिवार के सदस्य को वंशावली बनाकर सिग्नेचर लेकर आप खुद वेरीफाई करके उस डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करेंगे और ऑनलाइन उसे अपलोड करेंगे। यानी ये आदेश अगर पूरे बिहार में हो जाए तो हम समझते हैं कि बिहार में जो ये एक शिकायत है ना लोगों का कि अफसर नहीं सुन रहे हैं, मोबाइल नंबर देते हैं लेकिन फ़ोन करते हैं तो फ़ोन वो रिसीव नहीं करते हैं, उठाते नहीं, अगर उठा भी ले तो ढंग से बात नहीं करते हैं, सही से जवाब नहीं देते हैं कि आखिर आप कहाँ मिलेंगे, कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, क्या करना है, नहीं करना है, कोई सही जवाब देने वाला नहीं है। लेकिन ये जो कार्रवाई हुई है मुजफ्फरपुर डीएम के द्वारा, ये आदेश जो दिया गया है, अगर पूरे बिहार में दे दिया जाए तो सचमुच अफसरशाही ख़त्म होगा और अफसरों को ये समझ में आएगा कि उनके परिवार जो सैलरी की रोटी खाते हैं, वो आम जनता, आम गरीबों के द्वारा और जनता के द्वारा दिए गए टैक्स के पैसे होते हैं। इसलिए आपको जनता का नौकर बन के काम करना है, ना कि अधिकारी अफसरशाही बनकर दिखाना है। तो ये बातें पूरे बिहार में लागू होनी चाहिए। और आपको क्या लगता है, ये बातें लागू होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? क्योंकि शिकायत बहुत सारे हैं, लोग शिकायत कर रहे हैं, अफसर कोई सुनता नहीं है, देखता नहीं है। यहाँ तक कि जो सरकार का आदेश जारी कर दिया गया, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, इसके बाद भी वो मनमानी कर रहे हैं। ये बात मानने को तैयार नहीं है कि वंशावली बिना एफिडेविट के लेंगे। वो इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि ये आदेश पूरे बिहार के लिए है और पूरे बिहार में लागू होता है, ये राज्य सरकार के मंत्री का आदेश है। लेकिन जब लेटर जाएगा तब तो वो मानेंगे ही। लेकिन एक और बड़ी बात ये है, वहीं मुजफ्फरपुर से एक और बुरी खबर है कि रजिस्ट्री ऑफिस के रिकॉर्ड रूम में रखे पुश्तैनी डीड नष्ट हो गया है, जिसके कारण वहाँ के लोगों को परेशानी हो रही है। चिलचिलाती धूप में लोग, गर्मी में लोग लाइन लगाकर दस्तावेज के लिए खड़े हैं, तलाश में जुटे हैं, लेकिन नष्ट हो गया तो कैसे मिलेगा, ये एक बहुत बड़ी समस्या है। तो ये मुजफ्फरपुर से एक परेशान करने वाली खबर है। वहीं अगर वंशावली की बात करें तो कुछ लोग क्या कर रहे हैं, वंशावली में बेटी का नाम, बहन का नाम ना दे रहे हैं। तो आपको बता दें कि ये जो आदेश है, वैसे तो ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि पुश्तैनी यानी बाप दादा का अगर प्रॉपर्टी है तो उसमें बेटी का भी उतना ही अधिकार है जितना कि बेटा का है। और कुछ लोग बेटी या बहन का नाम नहीं देकर क्या गलती कर रहे हैं, एक बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है। देखिए, अधिकारी जब ये वेरीफाई करेंगे आपके वंशावली का तो आपसे पूछेंगे, और अगर आपने कह दिया कि हाँ है लेकिन हमने लिखा नहीं है, तो वो इसकी जांच कराएंगे और उसमें दर्शाएंगे, लिखाएंगे। लेकिन आपको करना क्या है, वंशावली अगर आपने अभी तक नहीं बनाया, बना भी लिया है, तो बेटी या बहन जो भी हकदार है, जो वंश में आता है, उसका नाम आपको देना पड़ेगा, भले ही वो हिस्सा ले या ना ले।
देना पड़ेगा, ये आदेश सुप्रीम कोर्ट का है। और ख़ासकर उन लोगों को ज़रूर देना पड़ेगा जिनका विवाद चल रहा हो, क्योंकि अगर विवाद है और वो हिस्सा लेने के लिए तैयार है तो कंप्लेन करेगी और फिर आप मुसीबत में पड़ जाएंगे। लेकिन जिनका हिस्सा लेने को तैयार नहीं है, कंप्लेन नहीं करने वाली है, तो उन्हें तो ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, क्योंकि जब लेने वाला कोई लड़ने वाला ही नहीं है तो परेशानी क्यों। लेकिन जिसका लड़ने के लिए तैयार है और वो नाम नहीं दिए हैं तो फिर वो मुश्किल में पड़ सकते हैं। इसीलिए नाम देना ज़रूरी है और अगर हिस्सा लेना चाहती है तो कानूनन देना पड़ेगा और अगर नहीं लेना चाहती है तो इसके लिए भी एनओसी देकर एनओसी लगाना ही पड़ेगा। ये एक बहुत ही टफ काम है, मुश्किल है, खासकर उनके लिए जो कहीं शहर में या कहीं भी अपने नाम पे ज़मीन खरीदा हो और उस ज़मीन पे अगर नज़र बनी हो और वो हिस्सा लेना चाहती हो, बहन हो या बेटी हो, तो फिर देना पड़ेगा। लेकिन हिंदुस्तान में कहा यह जाता है कि बेटियां या बहनें जब शादी हो जाती है तो वो हिस्सा लेना नहीं चाहती है। जब तक वो अपने परिवार में, अपने ससुराल में खुश है, खुशहाल है, वो हिस्सा लेना नहीं चाहती है। हाँ, अगर किसी भी तरह का उसे कोई तकलीफ है, कोई दिक्कत है, मजबूरी है तो ही लेना चाहेगी, वरना 90% से ज़्यादा बहन या बेटी हिस्सा नहीं लेना चाहती है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा है कि जो परेशान है, जो हिस्सा लेना चाहती है, उसको तो मिलना ही चाहिए, अधिकार होना चाहिए, भले ही वो ले या ना ले, ये उसकी मर्जी है, लेकिन अधिकार दोनों का सामान्य होना चाहिए। अब देखिए, राज्य सरकार महिलाओं को आरक्षण दे रही है, तो फिर आरक्षण दे रही है तो परिवार के प्रॉपर्टी में हिस्सा क्यों नहीं? सवाल तो है और जाहिर सी बात है कि सवाल में दम भी है। तो मुजफ्फरपुर के डीएम साहब का ये आदेश आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं, और क्या ये पूरे बिहार में लागू होना चाहिए? कर्मचारी खुद गांव में जाकर सर्वेक्षण करें, कागज़ कंप्लीट करवाएं और इसके बाद सर्वेक्षण का काम पूरा हो, या फिर जिस तरह से लोग लाइन में लगे हैं, परेशान हैं, लोग खुद ही काम कराएं, वही अच्छा है। क्या है सही? लेकिन एक बात और है कि अगर अधिकारी को गांव भेजा जाएगा तो ऐसा ना हो कि फिर वो रिश्वत, कमीशन का डिमांड करने लगे कि आप इतना पैसा दीजिए, आपका पहले काम होगा, आप नहीं दीजिएगा तब पेंडिंग रहेगा। अगर इस तरह का शिकायत मिला फिर तो मामला उल्टा ही पड़ जाएगा। इसीलिए सिर्फ आदेश देने से नहीं होगा, इसकी मॉनिटरिंग भी होनी चाहिए ताकि कोई इसका नाजायज़ फ़ायदा ना उठाए। होता ये है कि अगर किसी भी विभाग को कोई आदेश जारी किया जाता है तो विभाग उसमें कमीशन का जरिया पहले तलाशता है कि कमीशन कैसे इसमें से निकाला जाए। इसलिए डीएम साहब का आदेश सही है, पूरे बिहार में ये होना चाहिए, लेकिन कमीशन का इसमें कोई रास्ता ना निकले, इसके लिए भी सरकार और ख़ासकर डीएम साहब ठोस कदम निकालें, ठोस कदम उठाएं और मॉनिटरिंग करें, तब जाकर ये काम पूरी तरह से कंप्लीट होगा। अब जो अगला अपडेट आएगा वो भी हम आपके लिए लेकर आएंगे और इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना होगा, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना होगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब तो हो ही गया, अगर नहीं किया तो कर लीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। Thank you, नमस्कार, जय हिंद।